भगवान शिव के सिर पर हमेशा चांद को दिखाया जाता है और उनके कंठ को हमेशा नीला दिखाया जाता है, लेकिन भगवान शिव के सिर पर चांद कहां से आया और उनका कंठ नीला क्यों है? इन सवालों के जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। भगवान शिव के सिर पर आधा चांद है जिसे क्रिसेंट मून कहा जाता है। संस्कृत में इसे चंद्रशेखर कहते हैं। चंद्र का मतलब होता है चांद और शेखर का मतलब होता है क्राउन। जो महादेव स्वयं में ही संपूर्ण है, उनको अपने सिर पर चंद्रमा धारण करने की क्या आवश्यकता पड़ी? वास्तव में भगवान शिव के चंद्रमा धारण करने के दो कारण मिलते हैं। समुद्र मंथन के समय जब हलाहल विष निकला तब शिवजी ने उस विष को पी लिया था, क्योंकि देवता और दैत्य दोनों ही रत्नों और अमृत कलश को पाना चाहते थे, पर उस विष को स्वीकार करने से सभी ने मना कर दिया था। तभी भगवान शिव उस विष को पी गए थे। ये देखकर देवी पार्वती काफी डर गई और उन्होंने शिवजी के गले को जोर से दबाया ताकि उनके शरीर से जहर पूरे ब्रह्मांड में न फैले, जो कि उनके पेट में ही है ऐसा माना जाता है। जहर इतना शक्तिशाली था कि इसने उनके कंठ और उनके गर्दन का रंग बदलकर नीला कर दिया। विष के प्रभाव से उनके पूरे शरीर में बहुत गर्मी हो गई। उनके शरीर का तापमान बढ़ता ही जा रहा था। ये देखते ही चंद्रमा और सभी देवी देवताओं ने शिवजी से आग्रह किया कि वो अपने शरीर पर चंद्रमा को धारण करके उनके शरीर को शीतलता प्रदान करे। देवताओं का आग्रह स्वीकार करते हुए शिवजी ने चंद्रमा को अपने शीश पर धारण कर लिया और तभी से चंद्रदेव शिवजी के सर पर मौजूद है। प्रजापति दक्ष ने अपनी 27 बेटियों का विवाह चंद्रदेव के साथ किया था। 27 पुत्रियों में से रोहिणी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत और आकर्षक थी। चंद्रदेव सुंदरता प्रेमी थे और इस कारण से वो रोहिणी को सबसे ज्यादा प्रेम करते थे। ये देखकर प्रजापति दक्ष की बाकी की बेटियां दुखी रहती थी। उन सभी ने अपना दुख पिता को जाकर बताया। तब प्रजापति दक्ष ने चंद्रमा को श्राप दिया कि तुम 6 रोगों से पीड़ित हो जाओगे। श्राप के कारण चंद्रमा का स्वास्थ्य धीरे धीरे बिगड़ने लगा। चंद्रमा को रोगग्रस्त देखने पर नारद मुनि दुखी हो गए और उन्होंने चंद्रमा को शिवजी की आराधना करने के लिए कहा। चंद्रदेव शिवजी की आराधना में लीन हो गए। उनकी भक्ति को देखकर शिवजी अत्यंत प्रसन्न हुए और उन्होंने चंद्रमा को पुनर्जीवन प्रदान करके अपने शीश पर धारण कर लिया। अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें।